नमस्कार दोस्तों, अपने Dog की, अपने पपी की Deworming करवाना इतना क्यों ज़रूरी होता है? दोस्तों आप एक बार ये वीडियो देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। ये जो पपी दोस्तों आपने अभी स्क्रीन पर देखा है, इसकी ये जो हालत हुई है ये Deworming ना करवाने की वजह से हुई है। अगर आप भी दोस्तों अपने पपी की, अपने Dog ki deworming नहीं करवाते हो तो इससे भी बदतर हालत दोस्तों आपके Dog की हो सकती है। Deworming ना करवाने की वजह से डॉग्स के पेट में बहुत से टाइप्स के वॉर्म्स हो सकते हैं, tape worm, hook worm, round worm, जो कि दोस्तों आपके Dog को धीरे धीरे करके अंदर से ही खाने लग जाते हैं। धीरे धीरे करके दोस्तों आपका Dog मौत के मुंह में चला जाएगा और आपको पता भी नहीं चल पाएगा। तो Deworming करवाना दोस्तों इनके लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो दोस्तों आज मैं आपको Dog ki deworming कब करवानी है, कैसे करवानी है और डॉग्स में Deworming के लक्षण क्या क्या दिखाई देते हैं ये भी बताने वाला हूँ। और अपने इस Dog की दोस्तों आपको आज Deworming करके दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखें दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको Dog के Deworming में लक्षण क्या क्या दिखाई देते हैं ये बता देता हूँ, जिससे दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि अब आपके Dog के Deworming का टाइम आ गया है। तो सबसे पहला लक्षण है दोस्तों, अगर आपका Dog मिट्टी खा रहा है, पत्थर खा रहा है, या फिर दोस्तों कई बार डॉग्स घास भी खाने लग जाते हैं, बार बार घास खाते हैं और उल्टी कर देते हैं। तो अगर दोस्तों आपका भी Dog घास खा रहा है और उल्टी कर रहा है तो दोस्तों आपको समझ जाना है कि आपके Dog की अब Deworming का टाइम आ गया है। दूसरा लक्षण है दोस्तों Dog की आंखों से गंदगी आना, और ये दोस्तों बहुत ही कॉमन लक्षण है। तो अगर दोस्तों आपके भी Dog की आंखों से गंदगी आ रही है तो दोस्तों आपके Dog का अब Deworming का टाइम आ गया है। अब दोस्तों आपको अपने Dog की तुरंत Deworming करवा देनी है। अब दोस्तों आपको अपने Dog ki deworming किस तरीके से करवानी है, क्योंकि दोस्तों 95% से भी ज़्यादा लोग अपने Dog की गलत तरीके से Deworming कर देते हैं। तो सही तरीका क्या है? तो दोस्तों आपको अपने Dog ki deworming सुबह सुबह खाली पेट ही करवानी है। अगर आप अपने Dog को खाना खिला दोगे और उसके बाद अगर आप उसकी Deworming करवा दोगे तो दोस्तों आपके Dog ki deworming फेल हो जाएगी। उस दवाई का कोई भी असर दोस्तों आपके Dog के ऊपर नहीं होगा। इसलिए दोस्तों आपको खाली पेट ही अपने Dog ki deworming करवानी है। और दोस्तों डॉग्स को Deworming देने का एक तरीका होता है। दोस्तों ये एक जर्मन शेफर्ड का मेल Dog है, मैं आज इसी की आपको Deworming करके दिखाने वाला हूँ। इसकी Deworming करवाने के लिए दोस्तों मैं डिफेंडर प्लस का इस्तेमाल करने वाला हूँ। काफी बढ़िया रिजल्ट है दोस्तों इस टैबलेट का। लेकिन दोस्तों इस टैबलेट को देने का एक तरीका होता है। इस टैबलेट को दोस्तों आपको 10 केजी बॉडी वेट पे एक टैबलेट देनी होती है। मतलब कि दोस्तों अगर आपके Dog का वजन 10 किलो है तो आपको उसे एक टैबलेट खिलानी है। अगर आपका Dog 20 किलो का है तो आपको उसे दो टैबलेट खिलानी है। दोस्तों इस मेल Dog का वजन लगभग 30 केजी के आसपास है तो मैं इसे तीन टैबलेट खिलाने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों मैं आज इसे सिर्फ एक ही टैबलेट खिलाने वाला हूँ। बाकी की टैबलेट दोस्तों मैं एक एक दिन का गैप देकर खिलाने वाला हूँ। बहुत से लोग दोस्तों यही गलती कर देते हैं कि अपने Dog को उनके बॉडी वेट के हिसाब से एक ही दिन में दो या तीन टैबलेट खिला देते, जिस वजह से दोस्तों आपके Dog ki deworming फेल हो जाती है। तो आपको एक टैबलेट देने के बाद एक दिन का गैप देकर ही दूसरी टैबलेट खिलानी है।
और दोस्तों Deworming कंप्लीट होने के बाद डॉग्स को लिवर टॉनिक देना भी काफ़ी ज़रूरी होता है। तो जैसे ही दोस्तों आपके Dog ki deworming कंप्लीट हो जाएगी तो उसके एक दिन के बाद से आप अपने Dog को लिवर टॉनिक भी पिला सकते हो। कम से कम दोस्तों आपको 10 दिन तक तो अपने Dog को लिवर टॉनिक पिलाना है। लिवर टॉनिक दोस्तों आप हिमालय का लिव 52 भी यूज़ कर सकते हो, काफ़ी बढ़िया रिजल्ट है इसका। और मैं खुद भी दोस्तों अपने सारे डॉग्स को काफ़ी लंबे समय से यही लिवर टॉनिक पिला रहा हूँ। अब दोस्तों मैं आपको इस टैबलेट को खिलाने का सबसे आसान तरीका बता देता हूँ। बहुत से लोग दोस्तों अपने Dog को इस टैबलेट को खाने में मिला करके खिला देते हैं, जो कि बहुत गलत तरीका है। दोस्तों आपको इस टैबलेट को अपने दो उंगलियों के बीच में इस तरीके से पकड़ लेना है। आपको दिखाता हूँ एक मिनट। इस तरीके से दोस्तों आपको अपने दो उंगलियों के बीच में इस टैबलेट को पकड़ लेना है। अब दोस्तों आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, अपने Dog के मुंह को खोल के उनके मुंह में अंदर तक इस टैबलेट को डाल देना है और उनका मुंह तुरंत बंद कर देना है। ये कुछ सेकंड में ही दोस्तों इस टैबलेट को निगल लेंगे। मैं अभी आपको दिखाता हूँ। मैक्स, देखा दोस्तों इसने निगल लिया। अब दोस्तों इसकी Deworming हो गई है। मैंने दोस्तों इसे आज एक ही टैबलेट दी है, कल मैं इसे एक दिन का गैप दूंगा और परसों इसे एक और टैबलेट खिला दूंगा। तो अगर दोस्तों आप भी इसी तरीके से अपने Dog ki deworming करवाते हो तो दोस्तों आपकी Dog ki deworming 100% सक्सेसफुल हो जाएगी। लेकिन दोस्तों आपको एक बात हमेशा याद रखनी है कि आपको अपने Dog ki deworming खाली पेट ही करवानी है, वरना दोस्तों आपके Dog ki deworming फेल हो जाएगी। और ये तरीका दोस्तों बहुत ही आसान तरीका है। अब दोस्तों आपको अपने Dog ki deworming कितने दिनों बाद करवानी पड़ती है, मतलब कि इनका टाइम टेबल क्या है, शेड्यूल क्या है। तो अगर दोस्तों आपके पास छः महीने के ऊपर का Dog है, अगर आपका Dog छः महीने का है, सात महीने का है या फिर एक साल का है, तो उनकी Deworming दोस्तों तीन तीन महीने के गैप में होती है। जैसे कि दोस्तों अभी मैंने आज इसकी Deworming करवाई है, अब मैं इसकी Deworming दोबारा से तीन महीने बाद करवाऊंगा। और अगर दोस्तों आपके पास छः महीने से छोटा पपी है, छोटा Dog है, आपका पपी तीन महीने का है, चार महीने का है या फिर छः महीने का है, तो उनकी Deworming दोस्तों एक एक महीने के गैप में होती है। और छोटे पपीज़ के लिए दोस्तों Deworming के सिरप्स आते हैं, बड़े डॉग्स के लिए दोस्तों टैबलेट्स आती है। और छोटे पपीज़ के Deworming के ऊपर दोस्तों मैंने पहले ही एक वीडियो बनाया हुआ है। अगर दोस्तों आपके पास भी एक छोटा सा पपी है तो आपको ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए। मैं इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आप एक पेट पेरेंट हो तो चैनल को भी Subscribe जरूर कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं ऐसे ही Dog से रिलेटेड वीडियोज़ आपके लिए बनाता रहता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।